Dear student, we have to discuss about the world population and associated impact. हम फोकस कर रहे हैं इकोलॉजिस्ट को और इकोनॉमिस्ट को। देखें, पॉपुलेशन के ऊपर हम बहुत गुफ्तगू कर चुके हुए हैं, पॉपुलेशन की ग्रोथ के ऊपर बात कर चुके हुए हैं। अब हम एज ए इकोलॉजिस्ट जब हम इसको देखते हैं तो इकोलॉजिस्ट जो है does not see the human race as a separate entity from the planet and resources. Ecologist जो है वो क्या कहते हैं? वो कहते हैं कि ह्यूमन जो है वो एक सेपरेट आइडेंटिटी नहीं है, वो पूरी इकोलॉजी को देखता है और उसके अंदर वो क्या करता है, वो कहता है कि इस पूरी खित्ते के ऊपर या इस पूरी दुनिया के ऊपर या इस पूरे अर्थ के ऊपर जहाँ पे मिलियंस बिलियंस मखलूक मौजूद हैं, इंसान भी उनमें से एक है, और वो उसको प्रिजर्व करने की बात करता है प्लेनेट की। वो कहता है कि जी हम अपने प्लेनेट को, उसके नेचर को, उसके हैबिटेंट को हमने प्रिजर्व करना है। वो इसके ऊपर फोकस करता है और वो कहता है कि ऐसा ना हो कि ह्यूमन बीइंग अपनी आइडेंटिटी की खातिर जो हमारे प्लेनेट के ऊपर जो दूसरी आइडेंटिटी है उसके ऊपर असरअंदाज ना हो जाए। देखें, हम आबादियां बढ़ाएंगे तो जंगल काटना शुरू कर देंगे, जंगल कटना शुरू हो जाएगा तो जो जंगल की जो लाइफ है वो उसके ऊपर असरअंदाज होना शुरू हो जाएगी कि जंगल के अंदर जानवर हैं, परिंदे हैं, उनकी एक ज़िंदगी है, वो इस प्लेनेट का हिस्सा हैं, हमने उनको भी प्रोटेक्ट करना है। अब देखें, हमने अपनी ग्रोथ के लिए, हमारी अपनी ग्रोथ के जो असरात मुरतब हुए जो हमारे प्लेनेट पे, मैं आपको एक उसकी एग्जांपल जो जंगल की दी है, एक जंगल हमने काटा कि फ़र्ज़ करें कि एक एरिया था, इंसानों की आबादी बढ़ गई, इंसानों की आबादी बढ़ने की वजह से क्या हुआ कि हमें वो जंगल काटना पड़ा, हमने वो जंगल काटा। अब वो जंगल काटने से क्या हुआ, पूरे प्लेनेट पे उसके असरात मुरतब हो गए। वहाँ पे रहने वाले जितने भी जानवर हैं उनकी ज़िंदगी असरअंदाज हुई। वहाँ पे रहने वाले जानवर दूसरी जगह पे माइग्रेट होने पर मजबूर हो गए।
वहाँ पे रहने वाले जानवर जो हैं, हमने अगले जिस जगह पर वो ट्रैवल करके माइग्रेट करके जाना चाह रहे हैं, हमने उनके लिए कंजेशन पैदा कर दी, और वो जो हमारा इकोसिस्टम है वो सारा असरअंदाज हो गया। तो लिहाजा इकोलॉजिस्ट जो है वो पॉपुलेशन ग्रोथ को इस पैराए में देखता है कि ये दुनिया का जो एक छोटा सा खित्ता है, ये दुनिया जिसके अंदर millions of the creation creatures और भी मौजूद हैं, तो वो कहता है कि एक ह्यूमन पॉपुलेशन की डिस्ट्रीब्यूशन या ह्यूमन पॉपुलेशन की ग्रोथ जो है अगर वो अप्रोप्रिएट ना हो तो हमारी नेचर उस पर असरअंदाज होती है। और नेचर के अंदर जितनी अदर क्रिएशन है, जिसके अंदर बॉटनी भी है और जोलॉजी भी है, जिसके अंदर पौधे भी हैं, जानवर भी हैं, तो वो कहते हैं कि आप सिर्फ उस प्लेनेट के अंदर आपकी वजह से वो प्लेनेट के बाकी दोनों पोर्शन, बॉटनी का पोर्शन, बोटेनिकल का पोर्शन और उसके बाद जानवरों का पोर्शन जो है वो सारा असरअंदाज हुआ है। तो वो कहते हैं कि environmentalist sees nature or the planet as a separate from the human race is there for the humans or as such humans should be stewardship over the world. वो कहते हैं ये दुनिया, देखिए उनका मौक़िफ़ क्या है, वो कहते हैं ये दुनिया जो है वो सिर्फ इंसानों के लिए नहीं है, इंसान उस पूरी दुनिया के अंदर एक छोटी सी आइडेंटिटी है और उस आइडेंटिटी में, आइडेंटिटी के अंदर जो है वो रोल प्ले कर रहा है, और इसकी पॉपुलेशन अगर ग्रोथ ज़रा अनइवन हो जाता है तो वो दूसरों के ऊपर असरअंदाज करता है। यही बात इकोनॉमिस्ट करते हैं। इकोनॉमिस्ट वो बात करता है ओवरऑल अदर्स प्लेनेट के ऊपर बसने वाले जितनी भी मखलूक है वो उसकी बात करता है। अब जो इकोनॉमिस्ट है वो इकोनॉमी की गिर्द बात करता है। वो कहता है कि measure measures of the unsustainability arising from the consumer led to the culture. देखें वो कंजम्पशन की बात करता है, वो कहते हैं कि हमारे जो रिसोर्सेज हैं इनकी कंजम्पशन अगर बढ़ जाएगी और रिसोर्सेज की जो ग्रोथ है वो उस रेट से नहीं बढ़ेगी तो ये अनबैलेंस हो जाएगा। उसने पूरे प्लेनेट की बात की, इसने इकोनॉमिस्ट में चंद लफ्ज़ों में बात कर दी कि अगर हमारे रिसोर्सेज और हमारी ग्रोथ ये दोनों अनबैलेंस हो जाते हैं तो उससे भी हम अपने टारगेट्स को अचीव नहीं कर सकेंगे। और वो उसके लिए वो बहुत सी बात करता है, टेक्नोलॉजिकल एडवांसमेंट की बात करता है और उसके बाद बहुत से और डिवाइसेस की भी वो गुफ्तगू करता है। तो लिहाजा यहाँ पे हमारी पॉपुलेशन के जो असरात हैं उसको डिस्कस किया गया है in the light of the economist and ecologist. इसके ऊपर हमने जो गुफ्तगू की है उसमें मेन फोकस ये है कि हमारी ग्रोथ जो है वो इकोनॉमी की अनइवन डिस्ट्रीब्यूशन के ऊपर चली जाएगी। हमारी पॉपुलेशन ग्रोथ जो अनकंट्रोल्ड होगी तो वो इस पूरे ख़ित्ते के अंदर बसने वाले दूसरे जानवरों की ज़िंदगियों के ऊपर भी असरअंदाज होगी।